ये कहानी कहूं ये कहानी सुनो सुनेते रहना आया कल्य युग का कैसा जवाना ये कहानी कहूं ये कहानी ये कलियों का कितना बुरा समय आया है इसी भारत में पहली गानी है सासू पहुँओं में बनती नहीं है माराज परिचत देखा होगा घर घर्म की बात है ये सास बहु को नहीं समझती है और बहु सास को नहीं समझती है देखो माराज परिचत एक बात कहीं कथा तो सब कोई जानता है ये कथा है रही हूं आप हमसे ज़्यादा जाते हों के हमें मालुख है है क्योंकि बुजर्ग लोग हद से जादा ग्यानी होती है और हम तो आपके सामने एक छोटी सी नादान कन्या हैं वे सब कोई करता है और कराता है लेकिन जो कथा में अच्छे-च्छे सब्द होते हैं उनको ग्रहेड किया जाता है यही नहीं कि हम कथा सुनने जाएं और कथा में सुनते रहें मोज मस्तिली बागी चले गए आराम से घर में ऐसा नहीं होना चाहिए अच्छी बातों को अमन करो उसको अमन करने से आपका जीवन धन बनता है बताया है इसी भारत में पहली कामी है साथों पहुँओं में बनेती नहीं है सासों पहुँवर पहनी पहुँवर सासों पहनी सुन ये ते रहे ना आया कली उगे का कैसा सासों जो होती है में बन बन जाती है और बव में जो होती है ये सासों बने जाती है कली उग में ये आचलने लगा है और दूसरा बताया है इसी भारत में तुझी कामी है भाईया भाईया में बननी नहीं है माराज एक पती सही बात है चाहे दो भाईया हो चाहे एक चाहे तीन हो लेकिन भाईयों भाईयों में कभी बनेगी नहीं कुछ नहीं तो बटवारेगी फीची लड़ाई होनी करें आपस में भी एक मागे पुत्र हैं लेकिन फिर भी एक दूसरे को कोई बात बर्दास नहीं है इसी भारत में दुसरी कामी है भाईया भाईया में बननी नहीं है भाईया दुस्मन बना दुस्मन भाईया बना सुनते रहे ना आया कल युग का कैसा जमाना तालियों के साथ में और बताया हमारे आज बरिच्चतों इसी भारत में दुसरी कामी है बापु बेटों में बनेती नहीं है बेटा बापो बना बापो बेटा बना सुनते रहे आया कल युग का कैसा जमाना ये कहानी काँ हूँ ये कहानी सुनो सुने ते रहे ना आया कल युग का कैसा जमाना ओंजिय को विंता भाई बंडीकी की झाल झाल